TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Canada भर में कोरोना वायरस के फैलाव में मामूली कमी, मरीजों की मजमूई तादाद चौदह लाख चार हज़ार तिरानवे तक जा पहुँची, हलाकतें पच्चीस हज़ार नौ सौ बहत्तर हो गईं। कैनेडियन वज़ीर आज़म की जी सेवन सरबराही कॉन्फ्रेंस से वापसी, एयरपोर्ट के करीबी होटल में करंटीना में चले गए। ट्रूडो ने कनाडा वापस जाने से कबल फाइजर सेंटर का दौरा भी किया। भारत में सामने आने वाला डेल्टा वेरिएंट कनाडा में वैक्सीनेशन को मुतासर कर सकता है। कनाडा की चीफ पब्लिक हेल्थ ऑफिसर का कहना है कि डेल्टा वेरिएंट की वजह से वैक्सीन प्रोग्राम को तेज़ करना पड़ सकता है। पिछहत्तर फीसद अफराद को वैक्सीन दिए जाने के बाद पाबंदियों में नरमी कर सकते हैं। कनाडा में इस्लामोफोबिया का एक और वाक़या, मर्द और ख़ातून की ज़बरदस्ती मस्जिद में दाखिल होने की कोशिश, धमाका खेज़ मवाद लगाने की भी धमकी दी। इसराइल में नई हुकूमत पुरानी पॉलिसी पर कारबंद है। इसराइल की तरफ से जंगबंदी के बाद गज़ा पर पहला फ़ज़ाई हमला किया गया। कोरोना वायरस की दुनिया में चार लाख से ज़ायद नए केसेस रिपोर्ट, मुतासर अफराद की मजमूई तादाद सत्रह करोड़ चौहत्तर लाख से बढ़ गई, जबकि अड़तीस लाख अड़तीस हज़ार पाँच सौ छः अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद पाँच लाख चालीस हज़ार चार सौ छब्बीस तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद आठ हज़ार नौ सौ चौहत्तर है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में मामूली कमी देखने में आ रही है। मुल्क भर में कोरोना केसेस चौदह लाख से तजावुज़ कर गए। कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद चौदह लाख चार हज़ार तिरानवे तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें पच्चीस हज़ार नौ सौ बहत्तर हो गईं, जबकि तेरह लाख तिरसठ हज़ार एक सौ अट्ठानवे अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद पाँच लाख चालीस हज़ार चार सौ छब्बीस तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद आठ हज़ार नौ सौ चौहत्तर है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं, जहां कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख तिहत्तर हज़ार दो सौ सत्रह है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार एक सौ सतहत्तर तक पहुंच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में केसेस की तादाद दो लाख से तजावुज़ कर गई। सूबे में दो लाख तीस हज़ार सात सौ पाँच अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि दो हज़ार दो सौ चौहत्तर अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद एक लाख छियालीस हज़ार पाँच सौ इकसठ तक जा पहुँची है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक हज़ार सात सौ चौंतीस है।
कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो जी सेवन ममालिक की सरबराही कॉन्फ्रेंस में शिरकत और दीगर ममालिक के दौरे के बाद कनाडा वापस पहुँच गए हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो जी सेवन ममालिक की सरबराही कॉन्फ्रेंस में शिरकत और दीगर ममालिक के दौरे के बाद कनाडा वापस पहुँच गए हैं। वज़ीर आज़म ने एयरपोर्ट पर उतरते ही करीबी होटल में करंतना कर लिया है, जहां वो तीन दिन क़याम पजीर रहेंगे। कैनेडियन कवानीन के मुताबिक किसी भी गैर मुल्की सफ़र से वापस आने वालों को मुल्क में वापसी पर कम अज़ कम तीन दिन करंतना करना होता है। ट्रूडो ने कनाडा वापस जाने से कबल फाइजर सेंटर का दौरा भी किया, जहां उन्होंने इस प्लांट का दौरा किया जिसने कनाडा में कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन प्रोग्राम में अहम किरदार अदा किया था। इस साल के शुरू में कनाडा को अपनी वैक्सीनेशन मुहिम में कुछ रुकावटों का सामना करना पड़ा, जब बेल्जियम में प्रोडक्शन प्लांट की सुस्त रवी ने फराहमी को मुतासिर कर दिया। सिर्फ इस हफ्ते कनाडा को फाइजर बायोटेक वैक्सीन की 24 लाख खुराकें मिलने वाली हैं, जो वस्त मई के बाद से मुसलसल हफ्तावार मिल रही हैं। ट्रूडो के ऑफिस का कहना है कि वो ओटावा के एक होटल में करंतना करेंगे जब तक कि कोविड नाइन्टीन टेस्ट की रिपोर्ट मनफी न आ जाए। ट्रूडो ने गुज़िश्ता दिन नेटो इत्तेहादियों और जी सेवन के रहनुमाओं की सरबराही इजलास में भी शिरकत की। इससे कबल ब्रसेल्स में खिताब करते हुए ट्रूडो का कहना था कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीन पेटेंट का मामला पेचीदा है, लेकिन आलमी मकसद यह है कि दुनिया भर में हर एक को जल्द अज जल्द वैक्सीन दी जाए। कनाडा की हुकूमत ने तस्दीक की है कि इसने डब्ल्यू टी ओ की तरफ से वैक्सीन के पेटेंट हुकूक माफ़ करने के बारे में बातचीत की है, लेकिन बार बार पूछे जाने के बाद ट्रूडो ने अभी तक ये नहीं बताया कि इस मामले में कनाडा का क्या मौक़िफ़ है।
कनाडा की chief public health officer doctor Theresa Tam का कहना है कि भारत में सामने आने वाले कोरोना वायरस की नई और ज़्यादा ख़तरनाक किस्म डेल्टा वेरिएंट के सबब वैक्सीनेशन अहदाफ में तब्दीली हो सकती है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा की chief public health officer doctor Theresa Tam का कहना है कि भारत में सामने आने वाले कोरोना वायरस की नई और ज़्यादा ख़तरनाक किस्म डेल्टा वेरिएंट के सबब वैक्सीनेशन अहदाफ में तब्दीली हो सकती है। कनाडा अपने पहले कौमी वैक्सीनेशन अहदाफ को हासिल करने की जानिब गामज़न है, लेकिन chief public health officer doctor Theresa Tam का कहना है कि कोविड नाइन्टीन के डेल्टा वेरिएंट की वजह से वैक्सीन प्रोग्राम को तेज़ करना पड़ सकता है। अप्रैल और मई में की गई वफाकी मॉडलिंग में तजवीज़ दी गई थी कि अगर पिछहत्तर फीसद अहल कैनेडियन यानी बारह साल या इससे ज़्यादा उम्र के अफराद के कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की कम अज़ कम एक खुराक ले चुके हों और बीस फीसद दो वैक्सीन खुराकें हासिल कर चुके हों तो सूबे दोबारा अवामी नकल हरकत पर पाबंदियों में नरमी कर सकते हैं। अगर पिछहत्तर फीसद अहल अफराद को मुकम्मल तौर पर वैक्सीन लग जाए तो मॉडलिंग के मुताबिक जिस्मानी फासले और मास्क पहनने जैसे ज़ाती इकदामात भी नरम किए जा सकते हैं। टीम का कहना है कि इन मॉडल्स को तैयार करने के लिए इस्तेमाल होने वाली मुख्तलिफ शक्लों में डेल्टा शामिल नहीं था, जो कनाडा में अब तक का सबसे मुतादी है। ख्याल किया जाता है कि ये ज़्यादा शदीद बीमारी का सबब बनता है और तवक्को की जाती है कि ये कनाडा में फैलने वाली गालिब किस्म बन सकती है। डेल्टा की शनाख्त पहली बार गुज़िश्ता मौसम ख़िज़ां में भारत में की गई थी, लेकिन मई के वस्त में आलमी इदारा सेहत ने इसे तशवीश की एक किस्म करार दिया था।
कनाडा के दारुल हुकूमत टोरंटो में एक मर्द और ख़ातून ने ज़बरदस्ती मस्जिद में दाखिल होने की कोशिश की और धमकियाँ भी दी। पुलिस ने दोनों को गिरफ़्तार कर लिया है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
कनाडा के दारुल हुकूमत टोरंटो में एक मर्द और ख़ातून ने ज़बरदस्ती मस्जिद में दाखिल होने की कोशिश की और धमकियां भी दी। पुलिस ने दोनों अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। तफसीलात के मुताबिक कनाडा के दारुल हुकूमत टोरंटो में इस्लामोफोबिया का एक और वाक़या सामने आया, जहां एक मर्द और ख़ातून ने ज़बरदस्ती मस्जिद में दाखिल होने की कोशिश की। ऐनी शाहिदीन ने बताया कि स्कारब्रो एरिया में ख़ातून और मर्द ने मस्जिद में ज़बरदस्ती घुसने की कोशिश की और धमाका खेज़ मवाद लगाने की भी धमकी दी, जिस पर फौरी पुलिस को बुलाया गया। कैनेडियन पुलिस ने मस्जिद में घुसने की कोशिश करने वाले दोनों अफराद को गिरफ्तार कर लिया और कहा, मस्जिद में घुसने की कोशिश करने वाले नशे में थे। वाक़े के बाद हीट क्राइम यूनिट को भी मुत्तला कर दिया। वाक़या नफरत अंगेजी का है या नहीं, तहकीकात जारी है। मेयर टोरंटो ने अपने बयान में कहा कि इस तरह के वाक़यात नाकाबिल कबूल हैं, मुजरिमाना रवैया है, वाक़े की शदीद मजम्मत करते हैं, मुस्लिम बिरादरी के साथ हैं, इस्लामोफोबिया से निपटने के लिए हर मुमकिन इकदाम करेंगे। वाज़ेह रहे, छः जून को कनाडा के शहर लंदन ऑन्टेरियो में दहशतगर्दी के वाक़े में एक ख़ानदान के चार अफराद, छियालीस साला फिजियोथेरेपिस्ट सलमान अफजल, उनकी अहलिया और पीएचडी के तालबा चवालीस साला मदीहा सलमान, नवी जमात की तालबा पंद्रह साला यमुना सलमान और उनकी चौहत्तर साला ज़ईफ़ दादी को ट्रक के नीचे रौंद डाला था। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने इस हमले की मजम्मत करते हुए इसे दहशतगर्दी करार दिया था। बीस साला मुलजिम नथानियल विल्टिमन पर कत्ल के चार और इकदाम कत्ल का एक इल्ज़ाम आयद किया गया था।
इसराइल में नई हुकूमत पुरानी पॉलिसी पर कारबंद है। इसराइल की तरफ से जंगबंदी के बाद गज़ा पर पहला फ़ज़ाई हमला किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
इसराइल में नई हुकूमत पुरानी पॉलिसी पर कारबंद है। इसराइल की तरफ से जंगबंदी के बाद गज़ा पर पहला फ़िज़ाई हमला किया गया। इसराइल जंगी तैयारों ने गज़ा शहर और खान यूनिस में हमास के ठिकानों को निशाना बनाया। हमास के तर्जुमान का कहना था कि वो इसराइली जारहियत के ख़िलाफ़ मज़ाहमत जारी रखेंगे, जबकि फ़लस्तीनी अवाम के हुकूक और मुक़द्दस मकामात का तहफ़्फ़ुज़ हर सूरत यकीनी बनाएंगे। वाज़ेह रहे कि इक्कीस मई के सीज़ फायर के बाद इसराइल की ये पहली बमबारी है। हालिया तनाज़ा मशरकी बैतुल मुक़द्दस में इंतहा पसंद यहूदियों के मार्च के सबब शुरू हुआ। इजरायली हुकूमत ने इंतहा पसंद यहूदियों की हिफाजत के लिए सैकड़ों अहलकार तैनात कर रखे थे। इजरायली अहलकारों ने यहूदियों के मार्च को महफूज बनाने के लिए मस्जिद अक्सा को जाने वाली सड़कें बंद कर दी, जबकि वहाँ पहले से मौजूद फ़लस्तीनियों को बुरी तरह ज़दोकोब किया।
भारत में कोरोना से मुतासर अफराद की तादाद दो करोड़ छियानवे लाख सैंतीस हज़ार से ज़ायद है और तीन लाख उन्नासी हज़ार छः सौ एक अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की मजमूई तादाद सत्रह करोड़ चौहत्तर लाख से बढ़ गई, जबकि अड़तीस लाख अड़तीस हज़ार पाँच सौ छः अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना से सेहतयाब होने वालों की तादाद सोलह करोड़ अठारह लाख से ज़ायद और फ़आल केसेस की तादाद एक करोड़ सत्रह लाख सोलह हज़ार से ज़ायद है। अमरीका में कोरोना से मरने वालों की कुल तादाद छः लाख पंद्रह हज़ार सात सौ सत्रह तक पहुँच गई है, जबकि तीन करोड़ तैंतालीस लाख बावन हज़ार से ज़ायद अफराद मुतासिर हैं। भारत में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद दो करोड़ छियानवे लाख तैंतीस हज़ार से ज़ायद है और तीन लाख उन्नासी हज़ार छः सौ एक अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। ब्राज़ील में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद एक करोड़ पिछहत्तर लाख तैंतालीस हज़ार से ज़ायद हो गई है और चार लाख इक्यानवे हज़ार से ज़ायद अफराद हलाक हो चुके हैं। फ्रांस में सत्तावन लाख चवालीस हज़ार तीन सौ चौवन अफराद मुतासिर और एक लाख दस हज़ार पाँच सौ तीन अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। तुर्की में तिरपन लाख बयालीस हज़ार से ज़ायद अफराद कोरोना से मुतासिर और अड़तालीस हज़ार आठ सौ उन्नासी हलाक हो चुके हैं। रूस में बावन लाख छत्तीस हज़ार से ज़ायद अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हो चुके हैं और अमवात की मजमूई तादाद एक लाख सत्ताईस हज़ार एक सौ अस्सी है। बरतानिया में पैंतालीस लाख इक्यासी हज़ार से ज़ायद अफराद कोरोना से मुतासिर हैं और एक लाख सत्ताईस हज़ार नौ सौ सत्रह अमवात हो चुकी हैं। कोरोना वायरस का पहला केस सत्रह नवंबर दो हज़ार उन्नीस को रजिस्टर्ड हुआ था, जिसके बाद सत्ताईस जून दो हज़ार बीस को केसेस की तादाद एक करोड़ हो गई थी। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में चवालीसवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात सात हज़ार छः सौ छः रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद चार लाख अड़सठ हज़ार एक सौ पिछहत्तर तक जा पहुंची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.